हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं हिस्ट्री का चैप्टर। हिस्ट्री का चैप्टर अत्यंत महत्वपूर्ण है हर एक क्लास के बच्चों के लिए, खास तौर पे जो यूपीएससी एग्जाम तैयार करना चाहते हैं तो इस वीडियो का जो है फ़ायदा उठा सकते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी उनके लिए रहेगा। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। वास्तुशिल्प, यानी वास्तुशिल्प की हम यहाँ बात करने जा रहे हैं जो कि बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है। कहते हैं सबसे पहले हमें वास्तुशिल्प देखना पड़ेगा कि किस समय के अंतर्गत है। तो आप समझ सकते हो कि मध्यकालीन भारत के अंतर्गत है, यानी मुगल पीरियड के दौरान है कि किस प्रकार जो है बिल्डिंग को बनाया जाता था और उसमें क्या विशेषताएं रहती थी। तो इसी बात पे जो है हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं और हम चर्चा करेंगे कि दिल्ली सल्तनत का जो है वास्तुशिल्प कैसी थी। देखा जाए तो मध्यकाल में वास्तुशिल्प की नई शैलियाँ तथा रूपों ने जन्म लिया और इस काल में मेहराब तथा जो है गुंबद नए स्थापित संयोजन बने। चूने और सीमेंट, पानी और रेत के मिश्रण से भवन तथा मकान निर्माण में प्रयोग ने भवन तकनीकी और जो है एक एकदम बदल दिया। कहते हैं मेहराबों का विकास इस युग की जो है स्थापित कला की मुख्य विशेषताओं में से एक माना जा सकता है। मेहराबों के निर्माण के लिए पत्थरों तथा ईंट के जो है टेढ़ी रेखाओं के आकार में रखे जाते थे, यानी मेहराब बनाने के लिए पत्थरों और ईंटों को जो है टेढ़ी रेखाओं में रखा जाता था और बांधने वाले उत्कृष्ट सामग्री द्वारा जो है परंपरा गूंथे जाते थे। मेहराबों का निर्माण जो भी जो है विभिन्न रूपों में हुआ, किंतु सबसे विशेष नुकीले प्रकार के थे। यानी देखा जाए तो चौदहवीं शताब्दी में एक विभिन्न प्रकार के मेहराब जो है चतुर्केंद्रीय मेहराब कहते हैं जिसको जो है तुगलकों द्वारा निर्मित भवनों से प्रयुक्त की गई, यानी तुगलकों से इन्होंने जो है इस चीज़ को उठाया जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। कहते हैं जो महाद्वीपों में तुर्की कला जो है कालीन आरंभिक कुल जो कुछ ही भवनों में भवन निर्माण की नई सामग्री का उपयोग दिखाई दिया है। और इस युग के अधिकतर जो इमारतों में उत्कृष्ट तराशी हुई भवन सामग्री स्तंभ तथा पुराने भवनों के जो कूपक का ही पुण्य प्रयोग हुआ है। और इस काल में जहांगीरी के कार्य में पत्थरों का प्रयोग विहित रूप से देखने को मिलता है। भवन में जो है प्लास्टर करने के लिए सर्वप्रचलित सामग्री खड़िया मिट्टी अत्यंत लोकप्रिय था, यानी खड़िया मिट्टी जो है उस समय काफ़ी इंपॉर्टेंट था। और साथ ही ऐसे स्थानों पर जहां पानी के रिसाव की संभावना थी, जैसे छत, सुरंग तथा नाले, वहां पर जो है चूने पर प्लास्टर का प्रयोग किया जाता था, जो कि काफ़ी महत्वता को दर्शाता है।
इस काल के जो धर्म में खड़ियाँ जो है बाले जो मसाले का जो है प्रयोग सर्वत्र लोकप्रिय हो गया, यानी खड़िया का जो है उपयोग किया जाता था। हम यह स्थापित कला के स्तर मुगल काल राजपूत शैली में भारत में हुए प्रगति का भी हम अध्ययन करेंगे, जो आगे है काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा कि उस समय जो है किस प्रकार के जो है रूल रेगुलेशन अपनाई जाती थी। उसके पश्चात आता है सल्तनत काल में जो है था बिल्डिंगों का क्या विशेषता थी, क्या महत्व था, तो हम इसके विषय में जानना हमारे लिए अधिक रोचक रहेगा। कहते हैं कुतुबुल इस्लाम मस्जिद यानी कुतुब तुल इस्लाम मस्जिद जो ग्यारह सौ अंठानवे या कुतुब मीनार, कुतुब मीनार जो था ग्यारह सौ निन्यानवे से बारह सौ पैंतीस, ढलाई दिन का झोपड़ा, ढाई दिन का झोपड़ा जो था बारहवीं शताब्दी में यानी बारह सौ तथा इल्तुतमिश का जो है मकबरा जैसे स्मारक भारतीय जो है स्मारक शैलियों का आरंभिक रूप को दर्शाता है, यानी ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। आरंभिक इमारतों जैसे जो है स्मारक शैली जहां एक और स्थानीय कलाकारों के काम को प्रदर्शित करता है, वहीं बाद की इमारतों में भारतीय इस्लामिक शैली का विकास साफ दिखाई देता है। इन स्मारकों में जो है गुंबदों तथा जो है मेहराबों का क्रमबद्ध विकास जो है दृष्टिगोचर होती है और इस शैली के उत्कृष्ट नमूने जो है इल्तुतमिश यानी 1233 से लेके 34 तथा बलबन का मकबरा जैसे जो कि बारह सौ सतासी से लेकर अठासी है। कुतुब परिसर में आए जो है लाई दरवाजा जो कि 1305 इस तथा निजामुद्दीन में जो है जगत खाना मस्जिद जो 1325 में जो है खिलजी काल के उत्कृष्ट उदाहरणों में से एक माना जा सकता है। यहाँ पर जो है सेलजक और प्रस्तावित परंपरा का जो है प्रभाव स्पष्ट देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हो कुतुब मीनार और लाई दरवाजा जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है और इनकी कलाकृति देख के भी आप काफ़ी चकित हो जाओगे। और ये चित्र भी का, काफ़ी दर्शाता है कि उस समय के जो है कला कितनी विकसित थी, बिल्डिंग बनाने के मटेरियल कितने जो थे खास थे और आज भी वो टिके हुए हैं। तो ये समझ सकते हो कि उनकी विशेषताएं जो थी काफ़ी खूबियों से भरी हुई थी। कहते हैं उस समय टेक्नोलॉजी नहीं थी, लेकिन फिर भी उनके पास इतनी तकनीक थी जो ऐसे ऐसे भवनों का उन्होंने निर्माण करने में सक्षम हो सके। घोड़े के नुकीले जूते के आकार के जो मेहराबों का निर्माण जो है, गुंबदों का जो है प्रस्फुटन, अलंकृत संगमरमर जो है नक्शकाली का और लाल पत्थरों का प्रयोग, मेहराबों के भीतर विभिन्न पर जो है कमल पंखुड़ी जैसी किनारों का जो है विभाव तथा नई राजगारी इस शैली का प्रमुख विशेषताएं थी। कहते हैं तुगलक काल की नई शैली मुख्य भवन निर्माण सामग्री के रूप में छोटे बड़े अनगढ़े पत्थरों का प्रयोग भी देखने को मिलता है और दीवारों तथा छावनियों तथा तुर्की कोनियों में मेहराबों का निर्माण जो है नुकदार गुंबदों का निर्माण तथा अष्टकोणीय गुंबद योजनाओं का आरंभ हम मुख्य विशेषताओं के रूप में पाते हैं। यानी देखा जाए तो जो है नुकदार और गुंबदों का निर्माण, अष्टकोणीय गुंबद जो योजना का जो है यहाँ पर काफ़ी नमूना देखने को मिलता है। कहते तुगलक जो है वास्तुशिल्प की अन्य मुख्य विशेषता है टूटी हुई यानी टूटी हुई अथवा ढलाव वाली दीवारें।
इसने भवनों की मजबूती प्रदान की और आगे चलकर कई जो है गुंबद जो है अष्टकोणीय योजनाओं के अंतर्गत बने, वही कई गुंबदों ने जो है समकोणीय योजनाओं के अंतर्गत अपना आकार ग्रहण कर लिया। सूरी के स्थापित स्मारकों का हम दो कालखंडों में जो है विभाजित कर सकते हैं। पहला शेरशाह सूरी के पिता और दूसरा जो थे खुद शेरशाह सूरी के मकबरे जैसे सासाराम, जो कि 1530 से लेकर 40 के स्मारक था। दूसरा चरण जो है 1590 से 1545 हमें जो है दिल्ली में पुराने किला तथा किले के भीतर जो किलाई गुंबद जो है मस्जिद के स्मारकों के रूप में मिलती है। यहाँ पर जो है मिसप्रिंट है, आप देख सकते हो कि 1590 दिखाया गया और 1545, जबकि यहाँ पर होना चाहिए 1545 से लेकर 1590 तक ये समय काल थी। मुगल काल में जो त्रिकोणीय मेहराबों के विकास से पूर्व ताज के वक्रों में हल्की समानता जो है अंतिम अवस्थाओं की ओर संकेत करती है, जो कि बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण थी। उसके पश्चात आता है क्षेत्रीय विविधताएं। देखिए इस काल के दौरान हमें क्षेत्रीय स्तर पर स्थापित कला की विभिन्न शैलियों का विकास भी देखने को मिलता है। कहते हैं पूर्वी भारत में बंगाल तथा जौनपुर में दो विशेष शैलियों का उद्भव पाते हैं। बंगाल शैली के मुख्य भवन जो है मालदा तथा गौड़ और, और जो है पांडुली नगरों से देखने को मिलती है। इसमें दो मुख्य विशेषताओं की शुरुआत भी हुई। पहली विशेषता है लटकी हुई मेहराब, जिसकी चौड़ाई तथा केंद्र अपने मुख्य समतल केंद्र से अधिक है। दूसरी विशेषता मेहराब के कक्षों की छत को इस तरह से ऊंचा करना जहां छोटे गुंबद व्यवस्थित तिरछी जो ईंटों की सहायता से निर्मित हो कि वो चकोर से जो है वृत्तीय नींव के निर्माण में मदद दी। और इस काल की अन्य उपलब्धि जो है बांस के भवनों के स्थान पर ईंटों से निर्मित भवन, जिसके दौरान जो है वृत्तीय छतों का रूप विकसित हुआ। कहते हैं जौनपुर शैली की व्याख्या वहाँ की वहीं बनी मस्जिद कर देती है, यानी जौनपुर शैली की व्याख्या जो है वहाँ पर बनी मस्जिद खुद ही कर देती है, जो कि विशेषताओं से भरी पड़ी है। जौनपुर की शैली जो है तुगलक शैली जैसी ही मानी जा सकती है और मेहराब तथा तराजू के डंडे का प्रयोग इस शैली की जो उल्लेखनीय विशेषताओं में से एक माना जा सकता है। कहते हैं पश्चिमी भारत में स्थापित कला में जो उल्लेखनीय कार्य अब चौदहवीं शताब्दी में गुजरात में देखने को हमें काफ़ी मिलती है। और कहते हैं चौदहवीं और पंद्रहवीं शताब्दी में कला के क्षेत्र में परिवर्तन भी दिखाई देता है। चौदहवीं शताब्दी में विध्वंस किए मंदिरों के जो अवशेषों से जो है मस्जिद का निर्माण मिलता है तथा पंद्रहवीं शताब्दी में नई शैली विकसित हुई जिसमें मस्जिदों को खाके मंदिरों के स्थापत्य और छापों के तर्ज पर बनाए गए थे। मध्य भारत में जो है गलाबा क्षेत्र में स्थापित कला का विकास उल्लेखनीय रहा। धारा तथा मांडू के शहर इस शैली के जो है प्रमुख उदाहरणों में से एक माना जा सकता है। एक अन्य क्षेत्र जिसे जो है स्थापित कला में अपनी जो है विशिष्ट शैली विकसित की वो है दक्कन क्षेत्र था, जहां उत्तर भारत के स्थापित कला की तुलना में बहमनी राज्य एकदम भिन्न रूप में विकसित हुआ था। दक्कन शैली में उत्तर भारत की जो है तुलनात्मक शैली और फारसी शैली का मिश्रण हमें देखने को मिलता है। यहाँ के वास्तुशिल्प की शैली की जो है राजधानी जो है गुलबर्ग यानी तेरह सौ सैंतालीस से बिंदर जो है चौदह सौ पच्चीस ईस्वी और अंत में गोलकुंड जो पंद्रह सौ बारह में स्थानांतरित होने के दौरान की कला विधि में मेल खाती है। कहते क्रमश प्रथम चरण में जो है गुलबंग की स्थापन शैली इस्लामिक वास्तुशिल्प का एक उदाहरण था तथा तुगलक शैली का प्रतिनिधित्व करती है। दूसरे चरण में जो है फारसी वास्तुशिल्प की शैलियों की जो है नकल भी मिलती है, जो रंग बिरंगी टाइलों और गुंबदों के स्वरूप में परिवर्तन जो है स्पष्ट देखने को मिलता है। अगर हम बात करें विजयनगर कला और दक्कन क्षेत्र के अन्य विशेष उपलब्धि की, तो ये साफ कर देगा कि उस समय बिल्डिंग की जो बनाने की पद्धति थी वो क्या थी। कहते हैं विजयनगर भी काफ़ी महत्वपूर्ण था और इस विशेष कला का जो है अनुपम उदाहरण हम्पी शहर की इमारतों से मिलती है। महलों तथा मंदिरों के जो है अतिरिक्त शहर में जल संबंधी कार्य का जाल तथा जन भवनों का निर्माण भी बहुत ही है, यानी जन भवनों का निर्माण भी हुआ बहुत तेज से दिखाई पड़ता है, जैसे हाथी, अश्वशाला तथा कमल महल। इस शैली की अनुपम विशेषता जो है वास्तुशिल्पी तथा कलाकृति उद्देश्य के लिए स्तंभों का प्रयोग भी देखने को मिलता है। और कहते हैं मंदिर स्थापित की यह शैली तुलुव शासकों के समय में जो है सर्वोच्च शिखर पर पहुँच गई थी। असल कला की इस परंपरा के आकर्षक जो है मूर्ति कला का परंपरा का साथ मिला, जिसमें कई पौराणिक आकृति तथा घटनाओं की व्याख्या भी देखने को मिलता है। कहते हैं होमकूट पहाड़ी पर जो है स्थित मंदिर, विरूपाक्ष मंदिर तथा हजारा राम मंदिर, विजयनगर मंदिर की वास्तुशिल्प के उत्कृष्ट उदाहरणों में से एक माना जा सकता है। उसके पश्चात आता है हमारे समझ मुगल कालीन स्थापित कला। देखिए मुगल कालीन में कला कैसी थी ये भी जानना काफ़ी रोचक रहेगा। इस काल में व्यापक स्तर पर स्थापित कला में कार्य हुए, जिसे कला भारत में अपने चरम पर पहुँच गई। यह विचार तथा शैलियों की परंपरा आदान प्रदान भी युग का था, जिसे हम सल्तनत काल के सर्वथा भिन्न सबकी कला का जन्म दिया तथा जिसमें जिसमें जो है स्थानीय तथा जो है क्षेत्रीय विशेषता का भी समन्वय होता है, यानी स्थानीय और क्षेत्रीय जो है शैलियों का भी विकास देखने को मिलता है। और मुगल बादशाह अकबर ने शानदार परियोजनाओं की शुरुआत की, जो इस युग का एक प्रतीक के रूप में देखा जा सकता है। इस युग की आरंभिक इमारतों में बाबर द्वारा 1526 में पानीपत तथा स्तंभ में निर्मित में दो मस्जिदें हैं। बाबर की ही ढोलपुर राम रामबाग तथा आगरा में जो है जहराबाग का जो है खाका तैयार करने का श्रेय जाता है। आगरा तथा सिहार हिसार में स्थित दो मस्जिद जो है द्वितीय मुगल बादशाह हुमायूं के समय की है। मुगल वास्तुशिल्प की भव्यता का जो है युग हुमायूं के जो है मकबरे के निर्माण से आरंभ होती है, जिसका खाका जो है ईरान के मिराक मिर्जा ज्ञान से बनाया था। वह मकबरे के कार्य करने के लिए अपने साथ ईरान के मजदूर भी लाया था और यह मकबरा जो है बागों से घिरा हुआ था। कहते बलुआ पत्थर के छतारित आधार पर बने स्मारक का सबसे पहला उदाहरण है। और यह मकबरा जो अष्टकोणीय तथा ऊपर जो है ऊँचा गुम्बद जो है, यह गु, जो गुंबद गुंबद है, ये दोहरा दोहरा गुंबद है जो कि दो परतों में बना हुआ है। एक परत इमारत के अंदर की भीतरी छत प्रस्तुत करती है तथा बाहरी परत जो है शिखर पर है, ये मुख्यतः इमारत की प्रस्तुत करती है। तो काफ़ी विशेषता इसमें से देखने को मिलता है हमें।
आप यहाँ पर देख सकते हो कि हुमायूं का जो मकबरा है कितनी विशिष्ट है, कितनी महत्वपूर्ण है, इसमें कैसे बनाई गई थी कला, ये देख के भी आप आश्चर्यचकित हो जाओगे, क्योंकि इतना जो है आज के समय में भी इतनी विस्तृत कला हमें देखने को नहीं मिलती है जितना कि पुराने समय में देखने को मिलता है। तो कहते हैं ये जो है काफ़ी महत्वपूर्ण जो है ये जो है बनाया गया है और इसकी जो है विशेष कलाओं को देख के हर कोई जो है हैरान हो जाता है। अकबर के काल में बहुत सी देशी शैलियों का विस्तार हुआ जिसमें बलुआ पत्थर का सामान्य प्रयोग था। कहते हैं मेहराबों का प्रयोग मुख्यतः अलंकृत रूपों में देखने को मिलता है तथा सजावट को जन्म दिया। कहते हैं अकबर के टाइम सजावट करने की जो पद्धति थी वो काफ़ी उत्कृष्ट थी। यानी देखा जाए तो सजावट सजावट को जन्म जो है अकबर के समय हुई, जिसमें मुख्यतः जो है मजबूत नक्शकारी तथा जटिल प्रारूप था तथा अंदर की दीवारों पर जो है चटकीले रंग का भी प्रयोग देखने को मिलता है। और कहते हैं महत्वपूर्ण स्मारक परियोजनाओं में आगरा के किले का निर्माण था। किले के अंदर कई ढांचों के निर्माण में जो है गुजराती तथा बंगाली शैलियों का प्रयोग हुआ, जो शाहजहां द्वारा किले का नया रूप देने के लिए नष्ट भी कर दी गई थी। जहांगीर महल तथा लाल पत्थरों की जो है सुदृढ़ इमारत हिंदू तथा इस्लामिक शैलियों के प्रयोग के लिए जानी जाती है। कहते हैं कोच तथा दंड के जो है समायोजन ने मुख्य स्थापित पद्धति का निर्माण किया, जिसकी झलक हमें लाहौर तथा इलाहाबाद के दुर्गों से महलों से हमें मिलती है। फतेहपुर सीकरी के निर्माण के साथ ही अकबर कालीन स्थापित कला ने नए युग में जो है कदम रखा। कहते हैं ये कदम जो थी काफ़ी महत्वपूर्ण थी। 1575 से लेकर पंद्रह तक जो कला बनाई गई वो काफ़ी महत्वपूर्ण था, जिसमें लाल पत्थरों का उपयोग किया जाता था। और इस इमारत को दो भागों में अध्ययन किया जा सकता है, कहते हैं धार्मिक तथा धर्मनिरपेक्ष, यानी धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष। धार्मिक इमारतों मुख्य है जामा मस्जिद, बुलंद दरवाजा तथा शेख सलीम चिश्ती का मकबरा। धर्मनिरपेक्ष इमारतों में महल, प्रशासनिक इमारतें तथा अन्य इमारतें हैं। तो आप समझ सकते हो कि यहाँ धार्मिक में जो है जामा मस्जिद, बुलंद दरवाजा, शेख असीम चिश्ती का मकबरा, और धर्मनिरपेक्ष में जो है वहाँ पर महल, प्रशासनिक इमारत और अन्य इमारतें। जामा मस्जिद में जो मस्जिद का आदर्श योजना है, जिसमें केंद्रीय आंगन है जो कि तीन तरफ से अधिकृत है और जो गुंबदकार छत भी है, जिसके आंगन में जो है जो है सलीम चिश्ती का मकबरा है। इसकी अन्य प्रमुख इमारतों में जो जोधाबाई महल, पंचमहल, पंच मंजिलों वाला भवन जिनकी हर एक जो है बढ़ती मंजिल आकार में घटती जाती है। दीवाने खास आयताकार रूप में तथा बाहर से दो मंजिला तथा दीवाने आम। अन्य इमारतें में जो है हाथी पोल तथा कारखाना इमारतें हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। अब देख सकते हो दिल्ली का जो जामा मस्जिद है कितना उत्कृष्ट है, कितने सुंदरता से भरपूर है। इसको बनाने में कितनी कलाकृति जो है देखने को मिला है, कितनी शैलियों का यहाँ प्रयोग किया गया है। तो ये जो जामा मस्जिद बिल्कुल ही क्लियर करता है कि उस समय की शैली जो थी काफ़ी महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट थी।
जहांगीर के काल के मुख्य स्मारकों में सिकंदरा स्थित मकबरा, जो अकबर का मकबरा तथा इमाद उद दौला मकबरा है। सिकंदरा जो है स्थित मकबरा बाग से घिरा हुआ है। मकबरा जो है तीन मंजिलों में बना हुआ है। पहली मंजिल एक जो है अर्जित मंच का आधार है तथा तीन मंजिल के बीच की मंजिल लाल पत्थरों तथा सबसे ऊपर वाली मस्जिद जो है सफ़ेद संगमरमर से बनी हुई है, जो ऊपर से खुली हुई है और पर्दे से घिरा हुआ है। कहते हैं सोलह सौ बाईस से अट्ठाईस में बना इमाद उद दौला का जो मकबरा अकबर की शैली के एकदम अलग था। कहते गुंबदकार छत के घिरा हुआ यह मकबरा संगमरमर की खूबसूरत नक्शी से बना हुआ था। जहांगीर ही कश्मीरी, कश्मीर में जो है प्रसिद्ध जो है मुगल गार्डन की नींव डालने वाला माना जाता है। तो आप जहांगीर के बारे में जानते ही हो कि जो मुगल गार्डन की जो इसने नींव रखा वो काफ़ी कश्मीर में महत्वपूर्ण था। शाहजहां काल के जो है महत्वपूर्ण स्मारकों में दिल्ली का लाल किला, आगरा की मोती मस्जिद, दिल्ली का जामा मस्जिद तथा आगरा का लाल किला है। कहते हैं लाल किला यमुना नदी के किनारे आयात के रूप में बना हुआ है और इसमें दो द्वार हैं, दिल्ली तथा लाहौर दरवाज़ा। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर दो द्वार है, दिल्ली और लाहौर दरवाज़ा। कहते हैं नदी किनारे को छोड़कर किले के जो आसपास खाई है जो पूरे किले को घेरती है। किले के अंदर का मुख्य इमारत दीवाने आम, दीवाने खास तथा रंग महल यानी रंग महल भी है। आगरा में बनी मोती मस्जिद एक जो वैकल्पिक योजनाओं के साथ किया गया प्रयोग था, जिसमें खुला जो है प्रार्थना स्थल है तथा जो है मीनारों के स्थान पर जो है प्रार्थना स्थल के चारों ओर छतरियों का निर्माण भी किया गया है। दिल्ली की जामा मस्जिद फतेहपुर सिकरी का जामा मस्जिद का ही जो वेद रूप माना जाता है और यह एक बड़े मंच पर बनी है। मंदिरों जो है मस्जिदों के अंदर तीन और स्तंभ वाली है तथा चौथी और जो है शरण स्थल है। शरण स्थल पर जो है संगमरमर से बने तीन गुंबद है। कहते हैं ताजमहल शाहजहां की भव्य परियोजनाओं में से एक माना जा सकता है। ताजमहल का निर्माण जो है सोलह सौ बत्तीस में आरंभ हुआ था और सोलह सौ तैंतालीस में जो है बनकर पूरा हुआ। यानी देखा जाए तो काफ़ी समय काल लग गया, यानी ग्यारह साल से कम काफ़ी समय लगा। भवन में ऊंची अंत क्षेत्रीय दीवारों के साथ जो है मध्य में भव्य द्वारा मार्ग आयताकार था। ताज की मुख्य इमारत जो है संगमरमर के एक बड़े ही चबूतरे पर परिसरों के उत्तरी किनारों पर स्थित है और इस इमारत में एक बहुत ही विशाल गुंबद है जो ढांचों को ढकता है तथा भवन की आकृत विशेषताओं में से मुख्यता है। बाहरी हिस्सों पर जो है सुलेखन तथा जड़ाऊ कार्य तथा अंदर जो है पेंटा मजूरी है। दिल्ली के लाल किले की जो है मोती मस्जिद, लाहौर की जो है बादशाही मस्जिद तथा अपनी पत्नी रबिया उद दौरान के याद में जो है औरंगाबाद में बनाया गया स्मारक औरंगजेब के समय की मुख्य इमारतों में से एक है। यानी औरंगाबाद में बनाया गया अपनी पत्नी की रबिया के याद में औरंगजेब ने जो है ये इमारत बनवाई थी।
औरंगाबाद का स्मारक जो है ताजमहल से प्रेरणा लेकर बनाया गया था और औरंगजेब के पश्चात स्मारकों में दिल्ली का जो सफ़ेदगंज का जो है मकबरा क्षेत्रीय शासकों द्वारा मुगलों की परंपराओं को आगे बढ़ाता प्रतीत होता है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है यहाँ पर। यहाँ पर आप देख सकते हो कि सफदरगंज के जो मकबरा है काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये अपनी विशेषताओं के लिए जाना जाता है। तो ये काफ़ी जो है वास्तुकला में अपनी विशेषताओं को दर्शा रहा है। उसके पश्चात है अंकुरित शैली। देखिए, ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है कि इस युग की कला की एक अन्य विशेषता इस्लामी इमारतों में जो अंकुरित कला थी, जो कि उपमहाद्वीपों में पहली बार प्रयुक्त हुई थी और अंकुरित शैली में सुलेखन, रेखा चित्र तथा जो है पत्तियों का चित्रण देखने को मिलता है। कहते कुरानी सुलेखन शिक्षाएँ और इमारतों के कोणीय साज जो है वेत लिपियों कुफी द्वारा वर्णित थी। सुलेखन इमारत के विभिन्न भागों जैसे छत, दरवाजों की चौखट, दीवारों इत्यादि पर हमें मिलती है। दूसरी ओर रेखा चित्र का उपयोग विभिन्न प्रकार के संयोजन में भी काफ़ी देखने को मिलता है और इस डिजाइनों का मुख्य स्रोत जो है वितरित थे, यानी वृत्ताकार थे, जो कालांतर में वर्ग, आयत और त्रिकोणीय का जो है बहुकोणीय हो गए। फिर भी इन्हें विविध रूपों तथा उपभागों द्वारा जो है घुमन पद्धति संकृत किया गया है। पीछे देखें तो सल्तनत जो है कलाकालीन इमारतों में जो है अरब शैली का भी सजावट हमें देखने को मिलता है और इसमें एक निरंतर तना चित्र तथा जो है लगातार टूट कर पत्तियों की श्रृंखलाएं भी हमें देखने को मिलता है। दूसरे तने का निर्माण कर रहा था और वह पुण्य जो तना होकर वहीं पर संग्रहित हो गया। तो काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर रखता है अलंकृत शैली के अंतर्गत। दोस्तों, इसी के साथ हमारा चैप्टर भी खत्म हो जाता है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था, जिसको आपको सोचना चाहिए, समझना चाहिए, क्योंकि हम ये जो है मिडिल काल के समय की बात कर रहे हैं, उनके जो है सभी चीज़ों को जो है विस्तार पूर्वक जानने की कोशिश किया, चाहे भक्ति काल हो, चाहे सूफी काल हो, चाहे कोई भी काल हो। आपने देखा होगा कि हमने हर का जो है विस्तार पूर्वक चर्चा किया है, चाहे वो संगीत हो, चाहे आपका जो कहते हैं वास्तुकला हो। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर था हर एक कंडीशन से। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिए। साथ में दो बातें नहीं भूलना है, एक ये कि जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना है दूसरे बच्चों के साथ, ठीक है। दूसरी बात यह है कि पहली बार वीडियो देख रहे थे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, तभी जो है आपको आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त हो पाएगा और आप जो है Tripan study centre के साथ जुड़ सकोगे।